2022 में University of Houston में एक study की गई, एक research किया गया जिसमें ये देखा गया कि जो व्यक्ति soliush push-up, बैठे-बैठे ही soliush push-up का अभ्यास करते है कि blood में जो glucose का level है वो 52% drop हुआ जिससे की diabetes को यानि sugar को control किया जा सका साथ ही fat जो है fat का metabolism इंप्रूव हुआ जिससे bad cholesterol जो body में है वो reduce हुआ साथ ही इससे weight loss और fat loss करने में बहुत मदद मिली तो वीडियो बहुत interesting होने वाली है आज की इसलिए वीडियो को अंतक देखिएगा अगर चैनल में आप नए आए हैं या चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो अभी चैनल को subscribe कर लें क्योंकि आगे वीडियो देखते देखते कहीं आप भूल ना जाए तो चैनल को subscribe करके इस परिवार का अटूट हिस्सा बन जाएगा नमस्कार दोस्तों मैं शहीदा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल योगा विद शहीदा में दोस्तों कैसे हैं आप सभी दोस्तों आप सभी ये तो मानते हैं ना कि हमारी दिन शर्या कितनी जादा बदल गई है कितनी जादा बिगड भी चुकी है, जिसके कारण जो health condition एक उम्र के बाद देखने के लिए मिलती थी, जाए 50 साल, 60 साल के बाद देखने के लिए मिलती थी, वो आज 20, 25, 35 साल के लोगों में बहुत frequently देखने के लिए मिलती है, और ये health condition जैसे की hypertension, high blood pressure, heart की condition, diabetes की समस्या, thyroid की समस्या, रात में नीद नाना, अत्यधीक मानसिक तनाव हो जाना, लोग infertile हो रहे हैं, साथ ही प्रजननक्षंता जो है घट्टी जा रही है, PCOD, PCOS की समस्या आजकल माताओं बहरों में बहुत common देखने के लिए मिल रही है, और ये समस्या ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंडिया में बलकि ये समस्या all over the globe, पूरे के पूरा विश्वे इस तरीके की समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, इन समस्याओं को देखते हुए 2022 में एक research हुई, एक study हुई, जो की University of Houston में हुई, ये देखा गया कि average जो American है, उनके दिन भर बैट कर काम करने का जो time है, वो 10 घं आर है, वो 10 से 12 घंटी लोग बैठे एक जगह पर काम करते रहते हैं, जिसकी वज़े से उनका metabolism जो है, वो slowdown हो जाता है, इसका बहुत गहरा effect उनकी lifestyle पर पड़ता है, और जब lifestyle खराब होती है, तो lifestyle से related ये diseases जो मैंने आपको बताएं, ठाइराइड, diabetes, hypertension, high blood pressure की समस्याओं देखने के लिए मिलती है, बहुत common हो जाती है, तो अब Mark Hamilton नाम के एक प्रोफेसर हैं, जिन्होंने एक push-up को इजाद किया, एक push-up करना बताया, जिसका नाम है solius push-up, आज इस वीडियो में हम solius push-up के बारे में बात करेंगे, कि solius push-up है क्या, इसको किस तरीके से करते हैं, और solius push-up में involved होने वाली जो muscles हैं, वो कौन सी हैं, और साथ ही ये research और आगे क्या कहता है, अब भाई ये solius push-up इतना जादा effective कैसे है, because of oxidative metabolism, अब ये oxidative metabolism क्या है, ये समझते हैं, oxidative metabolism वो process है, जिसकी मदद से आपके blood में उपस्तित fat और sugar को oxygen की मदद से burn किया जाता है, तो ये देखा गया कि हमारे शरीर में उपस्तित 600 group of muscles में, जो solius muscles हैं, पूरी body weight का सिर्फ 1% contribute करती हैं, जब आप solius push-up करते हैं, तो आपका oxidative metabolism हैं, वो boost होता है, जिससे कि जो blood में उपस्तित glucose हैं, शुगर हैं, उसको इन 600 muscles एक तरफ हो गई, और जो solius push-up के द्वारा ज glucose और fat हैं, वो उसको double या triple तक किया जा सकते हैं, और एक बहुत अच्छी बात ये हैं, कि जब भी आप physical exercise करते हैं, चाहे आप gym जाते हैं, चाहे आप दोड़ते हैं, चाहे आप yoga करते हैं, swimming करते हैं, एक वक्त के बाद जब आप exercise करते हैं, तो आपके शरीर का glycogen जो है, व अभ्यास करते हैं, तो आपको एक ही जगा पर बैट कर आराम से शोलियश pushup का अभ्यास करना पड़ता है, जिसकी मदद से क्या होता है, कि आप आसानी से glycogen को तो burn नहीं कर रहे हैं, बलकि glycogen की जगा oxidative metabolism की वज़ा से, बलड में उपस्तित जो sugar है, जो fat है, आप उसको burn क करते हैं, ना कि glycogen को burn करते हैं, तो इससे क्या होता है, कि आपको थकान भी नहीं होती, और आप एक ही जगहा पर बैटे बैटे घंटों तक इस अभ्यास को करके, अपने बलड के sugar को और साथी fat को बहुत अच्छी तरीके से burn कर सकते हैं, और अपना metabolism इंप्रूव कर सकते ह यह पाया गया है कि निरंतर सोलियश push-up का अभ्यास, अगर आप 130 मिनट करते हैं, तो 200 calories burn कर पाते हैं, साथी जब इसका अभ्यास आप 270 मिनट करते हैं, तो आप अपने शरीर से 400 calories burn कर सकते हैं, वो भी बिना किसी थकान के, और सबसे अच्छी बात है कि अगर आप blood-ridden हैं, अगर आप बुजुर्ग हैं, शरीर में किसी भी तरीके का operation या surgery या कोई injury हुई है, तो भी आप इसका अभ्यास कर सकते हैं, और अगर पूरी तरीके से स्वस्त हैं, और आपकी lifestyle बहुत sedentary है, यानि एक जगह पर बैट कर बड़े घंटों तक आपको काम करना पड़ता है, और आपको वक्त नहीं मिलता, तो आपके पास soleus push-up जैसा option है कि आप इसको जरूर कर सकते हैं, कहते हैं कि कुछ ना सही से कुछ तो सही, यानि आपके पास एक exercise ऐसी है, जिसको आप कभी भी अभ्यास कर सकते हैं, ये soleus muscles होती कहां हैं, ये जानना बहुत जरूरी है, ये soleus muscles, आपके exactly calf, यानि पिंडलीनी जहां होती न, वहाँ पर घुटने के नीचे और ankle के उपर, ये जो इतनी बड़ी muscles हैं, इसको कहते हैं soleus muscles, आप सवाल ही आता है, कि ये soleus push-up है क्या, soleus push-up में आपको जादा कुछ नहीं करना पड़ता, आप एक जगा पर कुरसी पर बैठ करेंगे, आराम से मैं ऐसे कुरसी पे बैठी हूँ, ऐसी कुरसी पे बैठियेगा, जो कि आपकी रिड की हड़ी को सीधी रखें, फिर उसके बाद दोनों हाथों को घुटने के ऊपर रखें, और फिर उसके बाद अपना आप कुछ भी काम कर रहे हैं, लैपटाप पे काम क कर रहे हैं, या किसी से बात कर रहे हैं, किसी फाइल पर किसी प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, घर पे बैठे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, या कि फिर घर पे ही किसी से बात कर रहे हैं, तो इस तरीके से सोलिय पुशप निरंतर करते रहने से, करते रहने से, तीन से चार घं किया, heels को up किया, heels को down कि, heels up, heels down, heels up, heels down, heels up, heels down, heels up, heels down. इसी तरीके से आप अपने पैरो पर थोड़ा वेट डाल कर भी इसका अभियास कर सकते हैं आरामसे जब आप घर पे वर्काउट कर रहे हो तो अभी तो मेरे पास ये 3 kg के डंबल्स हैं तो इसको मैंने इस तरीके से पकड़ लिया और उसके बाद फिर इसका अभियास कर रही हूँ हीलस अ फिज डाउन इससे थोड़ा सा वेट डेने से ये मेटबॉलिजम और अच्छी तरीके से बूस्ट होगा के वॉक करने का सोलियस पुश अप जो मैंने पहले कुर्सी में बैठ के बताया तो आप आराम से तीन से चार घंटे कर सकते हैं लेकिन जब आप नॉर्मल अपनी एक्सरसाइज वगेरा कर रहे हो तो आप इस तरीके से वेट का इस्तमाल करके आप अभ्यास कर सकते हैं बैठे Heels Up Heels Down इस तरीके से Heels Up Heels Down इस तरीके का अभ्यास या कि फिर आप आराम से वाक भी कर सकते हैं जब आप कभी पार्ण में जा रहे हो तो heels को उपर किया और इस तरीके से ऐसे walk भी कर सकते हैं तो ये कुछ additional exercises हैं जो apart from आपके soleus pushup वो आप कर सकते हैं इस तरीके से soleus muscles को train करके amazing benefit पा सकते हैं अपने blood sugar और fat को metabolize करके दोस्तों अगर आप मेरी नीगरानी में रहके योग का भ्यास करना चाहते हैं तो आप सभी का स्वागत है मेरे द्वारा conduct की जाने वाली online yoga classes में इन online yoga classes को zoom के माध्यम से conduct किया जाता है और हर तरीके के आपको आशन, प्रानयाम, ध्यान, relaxation किस तरीके से करते हैं वो सिखाया जाता है और साथ ही आपको इतना सक्षम बना दिया जाता है कि आप खुद से यह अभ्यास कर सके और आपके lifestyle को बहतर बनाने के लिए बहुत जरूरी tips भी दिये जाते हैं ताकि आप healthy lifestyle अडॉप्ट कर सके और वो भी एक दिन, दो दिन, एक महीने के लिए ने पूरी जिंदगी भर के लिए ये lifestyle आप अडॉप्ट करें मेरी निग्रानी में जो रहे कर student अल्रेडी अभ्यास कर रहे है उनको उनकी diabetes, thyroid, उनको अपने blood के sugar को control करने में hypertension, high blood pressure, नीद नाना, constipation जैसी समस्या है PCOD, PCOS की समस्या, इन सारी health condition को manage करने में बहुत जादा मदद मिली है इसलिए मैं आपको highly recommend करूँगी कि ये class से जरूर join करें इसके लाबा आप सोच रहे होंगे कि ये class कौन join कर सकता है ये class कोई भी इंसान join कर सकता चाहे male, female, beginner, already practice कर रहे है या कोई health condition, कोई भी इंसान अगर आपको लगता है कि zoom के माध्यम से आप ये class नहीं join कर पाएंगे कोई बात नहीं मैंने कुछ course ऐसे design किये हैं जो completely beginner friendly है एक घंटे की classes होंगी और ये ये videos जो मैं बता रही हूं जिसके बारे में ये YouTube पे आपको available नहीं होंगी exclusive videos मेरे website पर आपको मिल जाएगी आप जैसे ही registration करते हैं आपको इसका access तुरंट दे दिया जाता है अपने घर के comfort zone में ही रह कर, बैट कर पूरा freedom है आपको कितनी भी बार इन videos को play करे और स्वासला पाए आप सोच रहे होंगे कि इन zoom classes और इन courses के बारे में आपको और जानकारी कैसे मिलेगी तो मैंने यहाँ पर अपनी website शेर की है जो की है www.yogavidshahida.com आप इस website पर visit कर ले या कि फिर यहाँ पर मैंने ये वाटसेप नंबर शेर किया है इस वाटसेप नंबर पर अगर आप एक वाटसेप कर देते हैं तो आपको class और course के बारे में सारी जानकारी भेज दी जाएगी देखिए मेरी सलाहत तो आप सभी के लिए यह है कि आप अगर हो सके तो physical practices तो करे ही थोड़ी exercise करें, योग का अभ्यास करें walking और running करें लेकिन जब आप बैठे-बैठे soliash push-up का अभ्यास करेंगे तो आपको और extra benefit मिल रहे हैं अगर आप move कर सकते हैं तो दूसरी exercises के साथ-साथ soliash push-up करें लेकिन अगर आप move नहीं कर सकते हैं due to any health condition या physical condition तो आप soliash push-up का अभ्यास तो जरूर कर सकते हैं क्योंकि आपके पास एक option है अगर आप इस research के बारे में और पढ़ना चाहते हैं या किसी को refresh देना चाहते हैं किसी को share करना चाहते हैं तो इस research का पूरा पूरा जो link है मैं नीचे description में दे दूँगी आप आसानी से जाके पढ़ सकते हैं और और भी अपनी जानकारी को बढ़ा सकते हैं तो देखा आपने कितना आसान था ना soliash push-up का अभ्यास करना मैंने बहुत कोशिश की हर तरीके से आपको समझाने का कि soliash push-up क्या है किस तरीके से काम करता है और आप किस तरीके से इसका अभ्यास कर सकते हैं आपको करना सिर्फ इतना है कि अभ्यासों को करना शुरू कर देना है साथ ही ये वीडियो आपको पसंद आईए ना लास तक देख रहे है ना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना है जाने से पहले इसके अलावा अगर आपका कोई सवाल है तो मुझे नीचे कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा बिना जिजक के कमेंट कीजिए और साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों को रिष्टदारों को भी फॉर्वर्ड करना है शेयर करना है ताकि इस वीडियो से वो भी लाभानवित हो सके सोल्यश पुशप का अभ्यास करके उनको भी फायदा हो सके अगली वीडियो में बहुत ही जल्दी मिलूंगी तब तक आप सभी अपना ध्यान रखिए नमस्ते